नमस्कार YouTube चैनल N Universe Study में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे H.T.Prixya Level 3 PGT for Lecturer Subject Code No. 1306 जो 23 दिसंबर 2017 को Evening Shift में आयोजित हुई और इस प्रिक्षय में हर्याना राज्या से सम्बंदित पूछेगे प्रशनों को डिटेल में डिस्कस करेंगे शुरू करते हैं पहला प्रशन Mango Mela आयोजित किया जाता है इस प्रशन का सही उत्र है Option A पिंजोर में Mango Mela परतियेक वरस पिंजोर के यादविंदर गार्डन में आयोजित किया जाता है यह दो दिनों तक आयोजित होता है और यह Mela पहली बार वरस 1902 में आयोजित किया गया था और यह हर साल जुलाई महीने में इसको आयोजित किया जाता है अगला प्रशन है 2016 के घृषम पैरालंपिक में हरियाना मूल के कितने एथलीट या एथलीटों ने पदक जीता इस प्रसन का सही उतर है ओप्शन ए एक एथलीट ले अब एक तस्वीर में अगर हम देखें भारत के वरतवान परधान मंतरी के साथ वो चारों खिलाडी हैं जिन्होंने 2016 रियो पैरालंपिक में पदक जीता भारत को कुल चार पदक हासिल हुए जिसमें से दो स्वर्ण पदक, एक रजद पदक और एक कांसे पदक मरियपन थांगा वेलू जो तमिल अडू से थे इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया उंची कूद में दिवेंदर जाजरिया राजस्थान स्वर्ण पदक भाला फैंक में और दीपा मलिक जिनका संबंद हरियाना राजय से है इन्होंने रजद पदक हासिल किया गोला फैंक में और दीपा मलिक का जनम गाउं भैसवाल तैसील गोहाना जीला सोनिपत में 30 सितंबर 1970 को हुआ और दीपा मलिक कमर के नीचे का हिस्सा इनका लकवा से घ्रस्थ है और इसके बावजूद भी इन्होंने रजद पदक हासिल करके पैरालंपिक में देश की पहली महिला बनी जिन्होंने पैरालंपिक में कोई पदक जीता यह भी एक गोरव की बात है और वरन सिंग भाटी जो उत्तर प्रदेश है इन्होंने कांसे पदक उन्ची कूद में प्राप्त किया तो इस परकार रियो 2016 पैरालंपिक में भारत को चार पदक हासिल हुए और रियो 2016 रियो डिजनेरियो ब्राजिल में यह आयोजित हुआ थ यमना नदी नहीं भैती है इस प्रसंद का सही उत्तर है ओप्शन ए कुरुक्षेतर यमना नदी कुरुक्षेतर में नहीं भैती है और गंगा की प्रमुक साहिक नदी यमना हरियाना की महतोपुण नदी है और यह पूर्व में हरियाना को उत्तर प्रदेश से अलग करती है यह उत्रखंड राज्य के गड़वाल हिमाले मिस्थित बंदर पूच के पस्चमी ढाल पर यमनोत्री हिमनत से 6303 मेटर की उन्चाई से निकलती है और यमना ताजे वाला के उत्तर में कलेसर के समीप हर्याना के यमना नगर जिले से राज्य की सीमा में प्रवेश करती है अगला प्रसन है सुमेलित कीजिए अभ्यारण और जिले दिये गए हैं और हमें बताना है कि अभ्यारण किस जिले में स्थित है खपरवास जजजर जिला बताया गया है और यह बिल्कुल सही है और यह वन्याजीव जजजर जिले में भिंडावास वन्याजीव से लगबग 1.5 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है और वर्स 1991 में इसे मानेता परदान की गई और यह 241 में विश्त्रित है अगला नाहर रिवाडी यह भी मिलान बिल्कुल सही है और नाहर वन्याजीव अभियारन रिवाडी जिले में सरंक्सित वन के रूब में अवस्थित है यहां सियार लोंबडी काला हिरन रहते हैं परिय सिकारगर्ड यह पंचकुला में अवस्थित है इसे वर्स 1975 में अभियारन बनाया गया और यह दस दसमलव नो तीन वर किलोमेटर के क्षेतर में विश्त्रित है यहां सांबर चीतल नेल गाए आदीव निवास करते हैं अबू सहर यह हरियाना के सिरसा जिले में अवस्थित है और यह अभियारन 11,530 हेक्टेर में विश्त्रित है तो इस प्रशन का सही उत्र होगा उप्शन ए अगला प्रशन है निमल लिक्त में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है थारा सो सतावन की क्रांती के नेता और उनके कारेच छेतर दिये गई है पहले सद्रू दिन और मेवा यह बिल्कुल सही है नाहर सिंग और बल्लवगर्ड यह भी सही है उसके बाद गफूर अली और पटोदी का सम्मंद बताया गया है यह गलत है क्योंकि गफूर अली पलवल से सम्मंद रखते थे और पटोदी से अकबर अली थे ओप्शन चार एहमद अली फरूक नगर यह राज्यपाल नहीं थे बी एन चक्रवर्ती हरियाना के दूसरे राज्यपाल रहे हैं और सबसे ज्यादा समय तक राज्यपाल नहीं थे ये हरियाना के पांच में राज्यापाल रहे धानिक लाल मंडल हरियाना के दस्वें राज्यापाल रहे तोपसंथ सी शीवराज पाटिल हरियाना के राज्यापाल नहीं रहे धरमबीर हरियाना के पहले राज्यापाल थे और वर्तमान 16 राज्यापाल कप्तान सिंग सोलंकी है अगला प्रशन है 2011 की जनगणना के आधार पर हरियाना की दस्किय जनसंख्या वरिदी है 2011 की जनगणना भारत की पंदरवी और हरियाना की पांचवी जनगणना थी और 2011 में हरियाना की कुल जनसंख्या 2,53,5,462 अगर हम 2001 की बात करें उस समय हरियाना की जनसंख्या 2,11,44,564 थी तो इस परकार 2001 और 2011 के बीच हरियाना राज्या की जनसंख्या में 19.9% की वृद्धी हुई जबकि अगर पूरे भारत की बात करें तो पूरे भारत की दसके जनसंख्या वरिदी दर 17.7% रही और 2011 की जनगणना की अनुसार हरियाना का सरवादिक जनसंख्या वाला जिला फरीदाबाद और सबसे कम जनसंख्या वाला जिला पंचकुला रहा और सबसे कम जनसंख्या गनतव वाला जिला सिर्शा और सबसे अधिक जनसंख्या गनतव वाला जिला फ्रिदाबाद सरवादिक लिंगा नुपात वाला जिला मेवाद सबसे कम लिंगा नुपात वाला जिला गुरुग्राम सरवादिक साक्सरता वाला जिला गुरूगराम सबसे कम साक्सरता वाला जिला मेवात सरवादिक पुरुष साक्सरता वाला जिला रेवाडी सबसे कम पुरुष साक्सरता वाला जिला मेवात सरवादिक इस्त्री साक्सरता वाला जिला गुरू गुराम और सबसे कम इस्त्री साक्सरता वाला जिला मेवात रहा अगला प्रशन है एक नुम्मबर 2017 को हरियाना की 13 विधान सबा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है इस प्रशन का सही उत्र है option B 13 हैं तेरवी विधान सवा हरीयान की एक सदर्निय विधान सवा है जिसका चुनाव 15 अक्तूबर 2014 को हुआ वर्तमान में सथसकतल भारती जिन्ता पार्टी है सेन तालिष सीट्सितों के साथ इनलो पार्टी के पास 19 सीटे हैं कोंग्रेस पार्टी के पास 15 सीटे हरियाना जनहित कॉंग्रेश के पास 2 सीट हैं सिरोमणए काली दल 1 सीट बहुजन समाज पारटी 1 सीट निर्दलिय 5 सीटे हैं तो इस परकार ये 90 सीटे हैं जिसमें से 73 सीटे सामाने सरेणी और 17 सीटे अनसूची जाती के लिए रक्सित हैं 17 सीटों में भाजपा की 9 सीटे हैं कोंगरिस की चार हैं इने लो की टीने सिर्मर मणिकाली दल की एक सीट है उसके बाद हरियाना राज्ज विदान सबाव में महिला विधायक कौन कौन है भारती जिन्ता पार्टी की आठ महिला विधायक है छे समान्यस रेणी और दो आरक्स निपास्ट से पर है समाने स्रेणी की विधायक कवीता जैन सोनीपत से हैं एक मातर महिला कैबिनेट मंत्री हैं लतिका सर्मा कालका से प्रेम लता उचाना कला रोहिता रेविडी पानीपत सीटी संतोस यादव अटेली सीमा तरीखा बढ़कल से विधायक हैं संतोस चौान सारवन मुलाना आरक्षी सीट है विमला चोधरी पटोदी यह भी आरक्षी सीट है कॉंगरेस पार्टी के पास तीन महिला विधायक हैं जिसमें से दो आरक्षी सीट पर है एक समाने स्रेणी सीट पर है सकुंतला खटक कला नूर आरक्षी सीट है गीता बुकल ज जजर आरक्षी सीट है किरिन चोदरी तोसाम से समाने स्रेणी सीट से विधायक है इन एलों के पास एक महिला विधायक है नैना सिंग चोटाला जो डवाली से विधायक है समाने स्रेणी सीट से हरियाना जन्हीत कोंग्रेस रेणी का विशनोई हांसी समाने स्रेणी सीट से वि का सहर है option D पानिपत और पानिपत को बुनकुरों का सहर भी कहा जाता है अगला प्रशन है दीन द्याल जन आवास योजना के बारे में अदो लिखित कतनों पर विचार कीजिए योजना निमन और मद्यम संभावना के सहरों के लिए प्रियोज्य है नीती का उदस्य सहरों में कम कीमत के आवासन विकास को प्रोचाहित करना है नीती के तहद 15 एकड अधिक्तम प्रियोजित क्षेतर होगा 150 वरग मीटर भूखंड का अधिक्तम आकार होगा उपरियुक्त में से कौन से कथन सत्य है ओप्शन चार दिये गए चारों कथन सत्य है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ स्टूडेंट के साथ और एन इनिट स्टडी को सब्सक्राइब करना ना भूलें जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यावाद आपका सुबर है